दोस्तो आज की इस जनरेशन में इंटरनेट सबसे बड़ा साधन है अपने टैलेंट को दिखाने का और आज के समय में इंटरनेट की वज़ा से ही कई सारे टैलेंट हमें देखने को भी मिले हैं और उन्ही टैलेंट में से एक रही हैं गरीमा चौरसिया जिन्होंने टिक टॉक प्लेटफॉर्म से अपने टैलेंट को लोगो तक पहुँचाया नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है लाइफ इस्टायल सिरीज की छठमी वीडियो पर जिसमें हम जानेंगे गरीमा चौरसिया के बारे में पर इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरू दबाईएगा दोस्तों गरीमा चौरसिया का जन्म 28 अगस्ट 1997 को निव दिल्ली में हुआ था एक टिक टोक पर गीमा आशी नाम से प्रसिद्ध हैं दोस्तों गीमा ने 2017 में टिक टोक पर वीडियो डालना शुरू किया था और वो रेगुलर बेसिक पर वीडियो अपलोड करती थी एक दिन उनके द्वारा बनाया गया एक टिक टोक वीडियो बहुत हार्ड टिक टोक पर आग की तरह वाइरल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद गीमा की लगभग हर वीडियो वाइरल होने लगी जिसके बाद गीमा टिक टोक इस्टार के नाम से जानी जाती है इनके सोसल मीडिया की बात करें तो इनके इंस्टाग्राम पर 4.5 मिलियन फ्लोवर्स हैं जो दिन वर दिन बढ़ते जा रहे हैं दोस्तो अगर हम इनके फेरेट एक्टर और एक्टरेस की बात करें तो उसमें अक्षे कुमार वो प्रियंका चोपडा का नाम सामिल है साथ ही ये एक यूटूबर भी है और इनके चैनल का नाम है रूगीमा दोस्तो गीमा आसी एक मिडिल क्लास फेमिली से बिलोंग करती हैं ये नियू दिल्ली में अपने मातापीतक के साथ रहती हैं और इसी के साथ गीमा आसी के दो भाई भी हैं दोस्तों गीमा आसी के वाईरल होने के बाद इनकी खुबसूरती के कारण कई तरह के स्पांसर्सीप और म्यूजिक वीडियो में इनको काम मिलना सुरू हो गया जिससे इनकी कमाई भी काफी हुई साथ ही ये एक यूटूबर भी हैं अगर हम इनकी 2019 से 2020 की साल भर की कमाई की बात करें तो वो करीब 12 से 16 लाख रुपे रही है इसी के साथ गीमा आसी ने कई म्यूजिक वीडियो में भी काम किया है इनका पहला म्यूजिक वीडियो नवाब के साथ YRF YouTube म्यूजिक चैनल पर 22 अगस 2019 को रिलिज किया गया था यह गीमा का first music video था जिसके बाद उन्होंने कई music video में काम किया जो आप देख सकते है तो यह रही दोस्तों गीमा आसी यानि गरीमा चोरसिया की lifestyle वीडियो आप अगला lifestyle वीडियो किसके उपर देखना चाहेंगे यह हमें comment करके जरूर बताएं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सेयर करने के साथ हमारे चैनल आमी डाकुमेंटरी को सब्सक्राइब जरूर करिएगा